हाय दोस्तों, आज मैं एक शीरा अन्ना बना रहा है। शीरा बोलते हैं, आप सभी लोगों को मालूम है, आज पौर्णिमा है तो प्रसाद बना रहे हैं। मैं यहाँ पे बड़ा कप से एक कप उतना रवा लिया है और घी एक कप उतना घी डाल रही हूँ। घी अच्छा सा मेल्ट होने देते हैं। उसके पास ड्राई फ्रूट्स लेना है। ड्राई फ्रूट्स आपका पसंद का जो भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। यहाँ पे मैं बादाम, किशमिश और काजू लिया है। इन सभी को अच्छा सा फ्राई कर लेते हैं। पौर्णिमा के दिन शीरान्न बना के चढ़ाए तो बहुत अच्छा है बोल के बोलते हैं, तो मैंने भी बनाया है। हमेशा बनाते रहती हूँ, आज ज़रा ज़्यादा क्वांटिटी बना रही हूँ ताकि पूजा पूजा करना है। तो देखिए अच्छा से ये फ्राई होने देते हैं। फ्लेम को तो बिल्कुल नहीं बढ़ाया है, लो फ्लेम में लगाया है। इतने दिन से नवरात्रि था, नवरात्रि का पूजा कैसा करे हैं सब लोग, अच्छे से करे हैं सोच रहे हैं। तो आप लोग क्या क्या करें हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिए। देखिए ड्राई फ्रूट्स तो थोड़ा अच्छा से लाइट फ्राई हो गया है और थोड़ा सा फ्राई करते हैं। हमेशा हम प्रसाद बनाते वक्त बहुत ध्यान से बनाते हैं। प्रसाद रहने दो, कौन सा भी कुकिंग आइटम्स रहने दो और आराम से करें तो बहुत अच्छे बनते हैं। हम इस इमेज में रवा ले रही हूँ। रवा बड़ा कप से एक कप उतना रवा लिया है। तो अब इस इमेज फ्राई करते हैं। हमेशा हम केसरी बनाते वक्त पहले सब फ्राई करके साइड में लगा दे के पानी उबलने के बाद हम उसमें डालते हैं। मगर शीरा ना जो है ना, शीरा बोलते हैं जो है ना, इसी तरह से बनाना पड़ता है। देखिए अभी इसको ऐसा लाइट कलर चेंज हुए तक, लाइट गोल्डन कलर, लाइट बोलते एकदम लाइट गोल्डन कलर आए तक इसको अच्छा सा फ्राई कर लेते हैं। इस तरह से फ्लेम को बिल्कुल मत बढ़ाइए ताकि जल जाता है, इसलिए फ्लेम को बिल्कुल मत बढ़ाइए। मैंने तो नवरात्रि में बहुत अच्छा करा, मगर नवरात्रि को मैं कौन सा भी वीडियो डाल नहीं पाई, सिर्फ माता का मंदिर का ही डाल पाए, कौन सा भी कुकिंग वीडियो नहीं डाल पाई। देखिए इसमें अच्छा सा लाइट कलर कलर चेंज होना शुरू हो गया है। देखिए मैं वीडियोस क्यों नहीं डाल पाई बोलते, मैं यहाँ पे नहीं थी, गांव में थी, इसलिए मैं वीडियोस डाल नहीं पाई। देखिए कलर थोड़ा और चेंज होना है। चेंज होने के बाद इसमें शीरा में क्या है, पानी कम डालते हैं, दूध डालते हैं। मैं यहाँ पे पूरा दूध ले रही हूँ। ये अच्छा सा फ्राई हो गया है। देखिए मैं अभी आपको बताया था, कलर अच्छा सा कलर चेंज हुआ है, लाइट गोल्डन कलर आ चुका है। अब मैं दूध ऑलरेडी गर्म करके लगा दिया है, रूम टेम्परेचर में है दूध, वो दूध डाल देती हूँ। मैं एक लीटर से ज़्यादा दूध डाल रही हूँ। पहले थोड़ा दूध डालते हैं, दूध डाल के मिक्स करने के बाद फिर दूध डालिए। एक साथ डाले तो पूरे उंडे उंडे बन जाते हैं, तो पूरा बिगड़ जाता है। तो थोड़ा दूध पहले डालिए, तो मिक्स कर दिए, मिक्स करने के बाद फिर दूध डालिए।
तो तब अच्छा सा पकेगा भी। जितना आप ले रहे हैं उसका मुताबिक। मैंने बड़ा कप से एक कप उतना लिया, ज़्यादा बना रही हूँ, यानी आधा किलो से ज़्यादा लिया है, इसलिए मैं वन एंड हाफ़ लीटर दूध लिया है। उसको अच्छा सा गरम करके साइड में लगा दिया है। रूम टेम्परेचर के मुताबिक मैं डाला है। ज़्यादा गर्म में भी मत डालिए, ज़्यादा गर्म में डाले तो पूरा उधर इधर उंडों के जैसा रह जाता है, इसलिए थोड़ा थोड़ा डालते हुए मिक्स करिए। देखिए मैं डेढ़ लीटर दूध डाला है, आधा किलो को डेढ़ लीटर दूध डाला है तो अच्छा पकेगा। सिर्फ दूध में ही पकाइए तो बहुत अच्छा रहता है। पानी पानी भी डाल सकते हैं, मगर दूध में डाला तो डिफरेंट टेस्ट रहता है, बहुत अच्छा टेस्ट रहता है। इसलिए आप लोग सिर्फ दूध में ही पकाइए। मैं भी दूध में ही पका रही हूँ और फ्लेम को बिल्कुल मत बढ़ाइए। मैं यहाँ पर स्टील पतीले में बना रही हूँ, आप लोग अगर दूसरा उसमें बना रहे तो थोड़ा फ्लेम को बढ़ा ले सकते हैं। स्टील में क्या है, जल्दी से दाग लग जाएगा, इसलिए देखिए थोड़े से ही देर में ये पूरा पकना शुरू हो गया है। हमेशा हम प्रसाद बना तो वेरी वेरी टेस्टी टेस्टी बनता है। तो देखिए अच्छा सा मिक्स करना है। मैं फ्लेम को बिल्कुल बढ़ाया नहीं, लो फ्लेम में लगाया है। और उसके मुताबिक जिस कप से मैं रवा लिया है वो कप भर के मैं शुगर डाल रही हूँ। अगर आप लोग शुगर कम करते हो तो शुगर कम कर सकते हैं, अगर ज़्यादा करते हो तो थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हैं। और शीरा में बराबर शुगर है तो जो अच्छा रहता है, बहुत टेस्टी भी रहता है। देखिए अब शुगर डालने के बाद थोड़ा सा फिर से लिक्विड हो जाएगा और इसको कम्प्लीटली मिक्स करते रहना है, बिल्कुल मत छोड़े, कंप्लीट कंटिन्यूसली मिक्स करते रहना है, वरना ये आपको मालूम है शीरा बहुत कम बनाते हैं लोग और इजी से केसरी हो जाता है, केसरी बनाते हैं मगर शीरा बहुत कम बनाते हैं। देखिए मैं यहाँ पे बनाना जो है ना पके हुए बनाने अच्छे से काट के डाल दिया है। बनाना डाले तो और अच्छा डबल टेस्ट होता है। अगर आप लोग ऐसा डालना पसंद नहीं है तो जब ड्राई फ्रूट्स फ्राई करते हैं ना तभी डाल दीजिए आप। बनाना डाल के थोड़ा सा फ्राई कर दीजिए, फ्राई करके उसके बाद में रवा डाल के वैसा भी पका सकते हैं, वो भी अच्छा ही टेस्ट रहेगा। ये ऐसा बनाए तो भी अच्छा टेस्ट रहेगा। देखिए इसको मिक्स कर दिया है मैंने। मिक्स कर दे के अब इसको अच्छा सा ढक्कन लगा के दस, दो से तीन मिनट तक लगा सकते हैं। उससे पहले थोड़ा सा मैं इलायची पाउडर डाल देती हूँ ताकि अच्छा खुशबू और टेस्टी बढ़िया बन जाए, इसीलिए इलायची पाउडर डालने के बाद मिक्स कर देते हैं। मिक्स कर दे के आप ढक्कन लगा दीजिए। ढक्कन लगा दे के इसको दो से तीन मिनट तक फ्लेम बिल्कुल कम कर दीजिए, लो, एकदम लो फ्लेम में रख देना पड़ता है। देखिए इसको मैंने अच्छा सा मिक्स किया है। और आप लोग चाहिए तो इसमें कलर भी डाल सकते हैं, केसर कलर, मगर मैं कलर नहीं डाल रही हूँ, बिना कलर के ही बना रही हूँ।
और इसको बड़ा स्पून को पूरा लग गया है, छोटा स्पून से पूरा इसमें शिफ्ट कर देते हैं। अगर हम कम करें तो छोटा स्पून से बनाते हैं, मगर बड़ा ज़्यादा है, बल्कि मैं बड़ा स्पून लिया है तो पूरा स्पून को लग गया है। अब इसमें डाल देते हैं। अगर आपको पसंद आए तो ज़रूर एक लाइक और शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिए। ये ज़्यादा लोगों के लिए है, इसलिए मैं ज़्यादा बनाया है। आधा किलो से ज़्यादा है ये। अभी मैं इसके ऊपर ढक्कन लगा दिया। दो मिनट तक लगा देती हूँ। दो मिनट हो चुका है। देखिए मैं बाउल में निकाल चुकी हूँ। निकालते के थोड़ा सा डेकोरेट किया है। और इसके बाद में हम रोज़ पेटल से अच्छा सा गार्निश करते हैं, क्योंकि कृष्ण भगवान रहंदो या सत्यनारायण स्वामी रहंदो, उनको तुलसी और रोज़ पेटल बहुत पसंद है। तो हम रोज़ पेटल से अच्छा सा गार्निश कर लेते हैं। अगर आप लोग चाहिए तो इसके ऊपर से फिर ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं, क्योंकि हम बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स डाल चुके हैं तो इसलिए मैं ऊपर से ड्राई फ्रूट्स नहीं डाल रही हूँ और रोज़ पेटल से अच्छा सा गार्निश कर रही हूँ। आप कहे तो और अच्छा कर सकते हैं। मैं इस तरह से कर रही हूँ, आप किस तरह से करना चाहे उस तरह से कर सकते हैं। और तुलसी तुलसी बहुत पसंद है तो तुलसी के तो पत्ते लगा चुकी हूँ। देखिए कितना अच्छा बन गया है और ये टेस्ट भी बहुत अच्छा टेस्ट रहता है। आप लोग घर में एक बार ज़रूर बनाइए। पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाना भूलिए मत। जो भी वीडियो बनाऊँगी ताकि आप लोगों तक पहुँच सके, आप वो बना के फैमिली के साथ एंजॉय कर सके। तब तक के लिए अलविदा, धन्यवाद दोस्तों। आप लोगों को बिना कलर का कैसा लगा आप एक ज़रूर कमेंट करिए। कलर डाले तो भी अच्छा रहता है, मगर मैं इस बार बिना कलर का डाला है क्योंकि कलर का बिना कैसा लगा देखना है। Very tasty.